Strajens, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है पढ़ाईखर? उम्मीध है आप सब खैरियत से होँगी. So students, आज हम जिस subject के बारे में बात करेंगे, वो है computer. Computer subject में आज ए आज जिस topic के बारे में बात करेंगे, वो है input devices. तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किये चलते हैं अपनी डिसकेशन के जाने हाई घर में खुशाम दीव सबसे पहले इस चैनल को सबस्क्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताके आप हमारी तमाम विडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पकिस्तान की चुके अब मुल्क को बहतर बनाना है Input Devices The Devices that we use to enter data and instructions into the computer are called Input Devices Input Devices अपने नाम से ही वाज़े हैं Input यानि किसी चीज को अंदर दाखिल करना जब हम Computer के Terms में Input Devices की बात करते हैं तो Input Devices वो Devices होती हैं जो data और instructions को Computer के अंदर पुट करती हैं ताके Computer को हम अपनी मर्जी के मताबिक रन कर सकें प्रोसेस कर सकें कुछ और Input Devices भी हैं तो चलिए उन Input Devices के बारे में हम देख लेते हैं के आखिरकार वो कौन-कौन सी हैं और उनके functions क्या हैं Keyboard Keyboard बहुत ही Commonly Used Input Devices है Keyboard बिलकुल Type Writer की तरह नजर आता है Keyboard के उपर कुछ Extra Keys भी होती हैं जो के बहुत सारे operations करती हैं Keyboard को हम डेटा को कंप्यूटर के अंदर Enter करने के लिए इस्तमाल करते हैं Mouse एक और Commonly Used Input Device है Mouse Mouse में दो यह दो से ज्यादा buttons होते हैं जो different functions करते हैं Mouse के उपर एक scroll wheel भी लगा होता है जो एक third button की थरह act करता है Mouse से हम click कर सकते हैं Double click कर सकते हैं और right click भी कर सकते हैं ताके हम बहुत सारे tasks कर सकें Mouse को हम इसलिए इस्तमाल करते हैं ताके हम different objects और text को select कर सकें और computer पे different drawings बना सकें आजकल Mouse wireless भी आ रहा है wireless यानि mouse किसी भी wire या cord से जुड़ा नहीं होता वो बगैर wire के अराम से computer के साथ connect होतकर work करता है Track ball एक track ball बिलकुल mouse की तरह ही होता है लेकिन mouse की तरह हम इसे हर जगा move नहीं कर सकते यह सिर्फ और सिर्फ अपनी place के उपर ही इस्तमाल होता है Track ball में उपर के जानब एक ball लगी होती है जिसे हम roll कर सकते हैं अपनी finger से ताके वो screen पर आपको pointer दिखा सके joystick joystick आपने अकसर video games प्ले करते हुए इस्तमाल की होगी joystick इसलिए use होता है ताके हम बहुत सारे objects को move कर सके जैसे players in various computer games और pointer जोके screen पर नज़र आ रहा हो इसके साथ साथ keyboard भी किसी भी player में वही काम करता है जोके एक joystick करता है लेकिन joystick video games play करते हुए बहुत ज्यादा काम को असान बना देता है और इससे बहुत अच्छा control भी होता है आपका video game में light pen light pen एक input device है जिसे हम use करते हैं different objects को draw करने के लिए जोके directly screen पर draw होती है उसके इलावा हम इसको किसी भी object या text को select करने के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं और उसके लिए हमें simple pen के तरह उस option के उपर point करना होता है light pen mostly use करते हैं engineers, architects और designers note, mouse, trackball, joystick, light pen ये सब input devices कहलाती है pointing devices ऐसा क्यूं है वो इसी लिए क्यूंके इन devices को हम point ये किसी भी option को select करने के लिए use करते हैं जोके screen पर होता है scanner scanner आपको allow करता है कि आप scan या transfer कर सकते हैं photos को उसके इलावा आप different hand drawn pictures या text को भी computer के अंधर fit कर सकते हैं इसी लिए इसे हम कहते हैं input device web camera एक web camera या webcam एक ऐसा camera होता है जो computer के साथ attach होता है काफी laptop के अंदर built-in webcams मौझूद होते हैं webcam किसी भी series of images को इस तरीके से दिखाता है computer के उपर कि वो images internet के तुरू कहीं भी share की जा सकती है या send की जा सकती है किसी another user की तरफ उसके इलावा webcam most commonly used input device है जो के हम video chatting और video conferencing के लिए इस्तमाल करते हैं digital camera digital camera या digicam एक ऐसा cam है जो के still चीजों की photographs ले सकता है digital form में कुछ camera's में video recording का भी option मौझूद होता है कोई भी picture जो digital form में ली जाती है उसे हम देख भी सकते हैं और print भी कर सकते हैं computer के through जिस वक्त हम चाहें इन images को हम किसी भी special liquid crystal display यानि LCD screen पर भी देख सकते हैं ये images को बहुत ही small memory device में store करता है उसके इलावा ये images computer के through भी कहीं भी transfer हो सकती है microphone microphone एक ऐसी input device है जिसके जरिए हम input या record कर सकते हैं किसी भी voice sound या music को computer के अंदर मौजूदा दोर में काफी systems ने अपने अंदर voice recognition system को input किया हुआ है ताकि इस तरह से कोई भी speech pattern या कोई भी voice या किसी भी pronunciation का बहुत अच्छे से पता लग जाता है और इस microphone की वज़र से हम कोई भी voice sound या music computer के अंदर बहुत असानी से store कर सकते हैं तो students ये थी हमारी आज के विडियो उम्मीद है आपको input devices के बारे में बहुत अच्छे से मालूम हो गया होगा और आपने इन सब्सक्राइब चीजों को नोट भी कर लिया होगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो लाजबी कर लें ताके आप input devices के बारे में बहुत अच्छे से समझ सकें अपना बहुत सारा खयाल रखेगा अल्ला हाफिज